नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दिसंबर महीने में Jharkhand में सरकारी नौकरियों की बहार। राज्य में दिसंबर महीने तक बड़े पैमाने पर सरकारी नियुक्तियां होगी। अकेले शिक्षा विभाग में ही करीब पैंतीस हजार नियुक्तियां कराने की तैयारी की जा रही है। इन नियुक्तियों में प्राइमरी सहायक आचार्य से लेकर पीजीटी शिक्षक शामिल हैं। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को पूर्व में प्रकाशित विज्ञापन की परीक्षा और आयोजित हो चुके परीक्षाओं के रिजल्ट दिसंबर से पहले संपन्न कर लेने को कहा गया है। बता दें, कार्मिक विभाग के द्वारा Jharkhand लोक सेवा आयोग और Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को इस संबंध में दिशा निर्देश भी जारी कर चयन प्रक्रिया में तेजी लाने को कहा गया है। शिक्षा सचिव के रवि कुमार के अनुसार नियुक्ति की प्रक्रिया लगातार चल रही है। 2016 के हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के जरिए चल रहा नियुक्ति अब अंतिम चरण में है। इसी तरह इकतीस सौ बीस पीजीटी शिक्षकों की परीक्षा का भी परिणाम घोषित होते ही नियुक्ति की जाएगी। इसी तरह प्रयोगशाला सहायक और छब्बीस हजार सहायक आचार्य के लिए चयन प्रक्रिया जारी है। परीक्षा आयोजित होने के बाद जैसे ही जेएसएससी से अनुशंसा प्राप्त होगी, नियुक्तियां कर दी जाएगी। Hemant सरकार पर बिना देर किए कार्रवाई करे ईडी, बाबूलाल मरांडी। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने ईडी से मुख्यमंत्री Hemant सोरेन पर अविलंब विधि सम्मत कार्रवाई की मांग की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 15 नवंबर को भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली खूंटी के उलिहातू में होने वाले कार्यक्रम की तैयारी के संबंध में चाईबासा आए भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने मीडिया से बातचीत में कहा है कि जब राज्य का मुख्यमंत्री ही कानून का पालन नहीं करेगा तो फिर आम जनता से कानून पालन करने की उम्मीद कैसे की जा सकती है। उन्होंने कहा है कि राज्य में व्याप्त भ्रष्टाचार के आरोप में ईडी ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को पूछताछ के लिए एक या दो नहीं बल्कि पाँच बार समन भेजा, लेकिन मुख्यमंत्री लगातार उसकी अवहेलना कर रहे हैं। ईडी कार्यालय में उपस्थित होकर जवाब देने से भाग रहे हैं। गवर्नर बनने के बाद पहली बार Ranchi पहुंचे रघुवर दास। उड़ीसा का राज्यपाल बनने के बाद पहली बार रघुवर दास शनिवार को सेवा विमान से Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पहुंचे। वहीं एयरपोर्ट से बाहर निकलते ही भाजपा कार्यकर्ताओं ने उनका ढोल नगाड़ों के साथ स्वागत किया। इसके बाद उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। उड़ीसा के राज्यपाल का अभिनंदन करने पहुंचे विधायक नवीन जायसवाल ने कहा है कि रघुवर दास भाजपा के बूथ अध्यक्ष, मंडल अध्यक्ष, जिला अध्यक्ष से लेकर कई बार विधायक, कई बार मुख्यमंत्री बने और मुख्यमंत्री भी रहे। बता दें, उन्होंने कहा है कि रघुवर दास ने Jharkhand की धरती से उड़ीसा का राज्यपाल तय किया गया। पार्टी के एक कार्यकर्ता के रूप में उन्होंने हमेशा अपनी भूमिका निभाई है। पार्टी ने सम्मान देते हुए उन्हें उड़ीसा का गवर्नर बनाया, यह गौरव की बात है।
बिरसा मुंडा जयंती पर पीएम मोदी को देंगे सरना धर्म कोड की सौगात। धरती अब्बा बिरसा मुंडा की जयंती सह जनजातीय गौरव दिवस पर 15 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनके बिरसा की जन्मस्थली उलिहातू आ रहे हैं। वे यहां बिरसा मुंडा को श्रद्धांजलि देंगे। खूंटी स्टेडियम में एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। दूसरी ओर पीएम मोदी के आगमन को देखते हुए आदिवासी सेंगेल अभियान के दो कार्यकर्ताओं ने घोषणा की है कि यदि प्रधानमंत्री ने सरना धर्म कोड को मान्यता देने की घोषणा नहीं करते तो उसी दिन अपराह्न चार बजे वे आत्मदाह करेंगे। इन दोनों कार्यकर्ताओं में से एक पश्चिमी सिंहभूम जिला के सोनुआ प्रखंड निवासी कान्हू राम टुडू व दूसरे बोकारो जिला के पेटरवार निवासी चंद्रमोहन मार्डी हैं। बता दें, दोनों कार्यकर्ताओं का कहना है कि इस राज्य का गठन भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर 15 नवंबर 2000 को हुआ था। आदिवासी समुदाय को आज तक धार्मिक पहचान नहीं मिली। उन्होंने कहा है कि सरना धर्म कोड को मान्यता देने की मांग लंबे अरसे से हो रही है। प्रधानमंत्री 15 नवंबर को धरती आबा की जयंती पर Jharkhand आ रहे हैं। आदिवासी समुदाय उनका स्वागत करता है, साथ ही मांग करता है कि उस दिन सरना धर्म कोड को मान्यता देने की घोषणा करे। पुरुषोत्तम एक्सप्रेस के गुजरते ही गिरी हाई टेंशन तार, दो की मौत। Jharkhand के धनबाद गया रेलवे लाइन में परसाबाद रेलवे स्टेशन के समीप पुरुषोत्तम एक्सप्रेस ट्रेन के गुजरते ही हादसा हुआ है। ट्रेन के गुजरते ही हाई टेंशन तार के टूटकर गिर जाने से दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। डीआरएम मौके पर पहुँचे हैं, हालात का जायजा ले रहे हैं। मिली शुरुआती जानकारी के अनुसार हादसा परसाबाद रेलवे स्टेशन के समीप हुआ है। पुरुषोत्तम एक्सप्रेस ट्रेन के गुजरने के बाद परसाबाद स्टेशन के पास हाई टेंशन तार टूट गया। स्टेशन में ही किनारे मजदूर काम कर रहे थे, जिसमें से एक मजदूर इसकी चपेट में आ गया। इसी तरह तार की चपेट में एक यात्री के आने की भी सूचना है। घटना दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट के आसपास की है। हादसा के बाद परसाबाद रेलवे स्टेशन की अप और डाउन ओवरहेड वायर की बिजली बंद कर दी गई है। अप और डाउन परिचालन ठप हो गया है। मशाल लेकर खदेड़ने के दौरान हाथियों के झुंड ने युवक को कुचलकर मार डाला। धनबाद जिले के टुंडी क्षेत्र में हाथियों के झुंड ने शनिवार को एक युवक सुकू उर्फ शुक्र टुडू तैंतालीस वर्षीय को कुचलकर मार दिया है। मृतक पश्चिमी टुंडी के गोयदा का बताया जाता है। रेंजर मंजुल ने घटना की पुष्टि करते हुए बताया है कि वन विभाग के लोग घटनास्थल पर पहुंचकर शव की खोज की जा रही है, लेकिन अभी तक नहीं मिला। थाना प्रभारी पवन कुमार चौधरी ने बताया है कि शव को पहले ग्रामीणों ने देखा था, वे लोग फोटो भी किए, लेकिन जब वन विभाग और पुलिस की टीम घटनास्थल पर पहुँची तो शव नहीं मिला।
टेट पास सहायक शिक्षक को सरकार के पास मांग पहुंचाने का मिला आश्वासन। शनिवार को छोटी दिवाली के दिन टेट पास सहायक शिक्षकों, पारा शिक्षकों ने राज्य की प्रमुख सत्ताधारी पार्टी Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय कार्यालय का घेराव किया। हरमू मैदान से विरोध मार्च लेकर निकले सहायक शिक्षकों को पुलिस ने झामुमो के केंद्रीय कार्यालय पहुंचने से पहले ही रोक दिया। पुलिस द्वारा रोके जाने के बाद आंदोलनरत टेट पास सहायक शिक्षक सड़क पर बैठ गए और हेमंत सोरेन सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया। बाद में सहायक शिक्षकों के एक प्रतिनिधिमंडल ने Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव विनोद पांडे से वार्ता की। इस वार्ता के दौरान आंदोलनरत टेट पास सहायक शिक्षकों ने कहा है कि सरकारी शिक्षक बनने की सभी अर्हता पूरी करने के बावजूद हमें वेतन नहीं मिल रहा। सरकार ने उन्हें पारा शिक्षक की जगह सहायक शिक्षक की उपाधि तो दे दी, लेकिन वेतनमान नहीं दिया। दीपावली के दौरान निर्बाध बिजली के लिए अलर्ट मोड में जेबीवीएनएल। दीपावली के दौरान निर्बाध बिजली उपलब्ध कराने के लिए बिजली विभाग अलर्ट मोड में है। दीपोत्सव के दौरान बढ़ते बिजली लोड को देखते हुए विभाग ने तैयारी पूरी करने का दावा किया है। Jharkhand ऊर्जा वितरण निगम लिमिटेड के अनुमान के मुताबिक सामान्य दिनों की तुलना में दीपावली के दौरान राज्य भर में बिजली की खपत बढ़ जाती है। इसे ध्यान में रखते हुए सेंट्रल एक्सचेंज से मांग पूरी करने की व्यवस्था पहले ही कर ली गई है। जेबीवीएनएल मुख्यालय के महाप्रबंधक ऋषि नंदन के अनुसार दीपावली पर बड़े उद्योग बंद रहने के कारण बिजली लोड बढ़ने की उम्मीद कम है। इसके बावजूद हमने सेंट्रल एक्सचेंज से पर्याप्त बिजली लेने की व्यवस्था की है। टेट पास सहायक शिक्षकों को सुरक्षा बलों ने रोका। वेतनमान की मांग को लेकर झामुमो कार्यालय घेरने निकले टेट पास सहायक शिक्षकों को झामुमो कार्यालय के पास पुलिस ने रोक दिया, जहां शिक्षक लगातार सरकार विरोधी नारेबाजी करते रहे। उनका कहना है कि टेट पास सहायक शिक्षक उन सभी मानकों को पूरा करते हैं जिसके तरह उन्हें सरकारी शिक्षक बनना चाहिए। इसके बाद भी सरकार उनकी मांगों को पूरी तरह से नज़रअंदाज कर रही है। ऐसे में वे झामुमो कार्यालय का घेराव करने पहुंचे हैं। झामुमो कार्यालय का घेराव करने पहुंचे शिक्षकों को पहले ही सुरक्षा बलों ने रोक दिया, जिसके बाद उनका एक प्रतिनिधिमंडल झामुमो नेताओं से बात करने के लिए कार्यालय के अंदर गया। पीएम मोदी का Jharkhand दौरा, सुरक्षा के लिए 2000 फोर्स तैनात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खूंटी आगमन को लेकर तैयारियां जोर शोर से चल रही है। पीएम की सुरक्षा को लेकर आईपीएस, डीएसपी सहित 2000 फोर्स की तैनाती खूंटी में की जा रही है। प्रधानमंत्री के कार्यक्रम में सुरक्षा के साथ साथ दूसरे इंतजामों में कोई कमी न रह जाए, इसके लिए भी अधिकारी लगातार खूंटी में कैंप किए हुए हैं। बता दें, राज्य स्थापना दिवस 15 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खूंटी में दो स्थानों पर कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खूंटी आगमन को लेकर सुरक्षा व्यवस्था की प्लानिंग मुकम्मल कर दी गई है।
Ranchi में चाचा भतीजे की लड़ाई में गई महिला की जान। Ranchi जिला के बेड़ो में रिश्ते को शर्मसार करने वाली घटना सामने आई है। यहां आपसी विवाद में देवर और भतीजा ने मिलकर महिला की हत्या कर दी। पुलिस इस घटना की जांच कर रही है। फिलहाल दोनों आरोपी मौके से फरार हैं। राजधानी से सटे रातू थाना क्षेत्र के हुरहुर्री बाड़ी टोला में आपसी विवाद में देवर टुंगू उरांव और भतीजा पंकज उरांव ने लकड़ी की बेत और लात घूंसे मार मारकर अपनी चाची बिरसी उरांव पैंसठ वर्षीय की जान ले ली। जानकारी के अनुसार शुक्रवार रात 11 बजे भतीजा पंकज उरांव ने शराब के नशे में अपनी चाची बिरसी उरांव के घर के सामने आकर गाली गलौज कर संतोष उरांव को जान से मारने की धमकी दे रहा था। तभी संतोष उरांव घर से बाहर निकला, हल्ला करने से मना करने लगा। इसी बीच संतोष की मां बिरसी उरांव भी बाहर से निकली। तब पंकज के परिवार के टुंगू उरांव, पैलुस उरांव, धनिया देवी वहां आकर संतोष के साथ मारपीट करने लगे। Jharkhand में गिरने लगा पारा, बढ़ रही ठंड। दीपावली के दिन Jharkhand का मौसम साफ रहेगा, हालांकि आंशिक बादल छाए रह सकते हैं, इससे मौसम सुहाना लगेगा। इस दिन अधिकतम तापमान 27 से 33 डिग्री और न्यूनतम तापमान 15 से 17 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। मौसम केंद्र के प्रभारी अभिषेक आनंद के अनुसार अभी कुछ दिनों तक मौसम शुष्क रहेगा, बारिश की उम्मीद नहीं है। शुक्रवार को Ranchi का अधिकतम तापमान 29 और न्यूनतम तापमान 17.4 डिग्री सेल्सियस रहा। लगभग सभी जिलों में मौसम साफ रहने की संभावना है। स्कॉर्पियो चोरी करने वाले अंतर्राज्यीय गिरोह का खुलासा। dumka सहित Jharkhand के विभिन्न जिलों में सैकड़ों स्कॉर्पियो की चोरी करने वाले एक अंतर्राज्यीय गिरोह का dumka पुलिस ने भंडाफोड़ किया है। इस गिरोह में शामिल छह अपराधी दबोचे गए हैं। अपराधियों के इस सिंडिकेट ने सौ से अधिक स्कॉर्पियो की चोरी में अपनी संलिप्तता स्वीकार की है। पूरा गिरोह सिंडिकेट के तौर पर काम करता था, जिसमें कुछ स्कॉर्पियो की चोरी करने वाले, कुछ उसे मॉडिफाइड करने और कुछ उसकी पहचान बदलने के लिए नया इंजन व चेचिस नंबर पंच कराने के अलावा सॉफ्टवेयर के जरिए भी गाड़ी की पहचान बदल देते थे। इसके बाद चोरी की यह स्कॉर्पियो को पकड़ पाना मुश्किल होता था। बाद में ऐसे वाहनों को बेच दिया जाता था या नए चेचिस व इंजन नंबर तथा नए फर्जी रजिस्ट्रेशन नंबर लगाकर चलाया जाता था। मतलब एक ही नंबर की दूसरी गाड़ी तैयार कर दी जाती थी। शनिवार को dumka में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एसपी पीताम्बर सिंह खरवार ने यह जानकारी दी है। दीपावली से पहले जुए के अड्डे से बयालीस जुआरी गिरफ्तार। दीपावली पर जगह जगह जुए के अड्डों का संचालन हो रहा है। इन जगहों पर लाखों रुपए दावे पर लग रहे हैं। इसकी सूचना मिलने पर पुलिस की विभिन्न टीमों ने शुक्रवार की देर रात जगह जगह छापेमारी की।
इसी दौरान झामुमो के जिला सचिव कामेश्वर वर्मा सहित बयालीस जुआरियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पूरी कार्रवाई पुलिस अधीक्षक अनुदीप सिंह के दिशा निर्देश पर हुई है। शनिवार की शाम एसपी द्वारा जारी विज्ञप्ति के अनुसार तिलैया, कोडरमा व डोमचांच थाना क्षेत्र में हुई छापेमारी के दौरान बयालीस लोग पकड़े गए हैं। पुरुषोत्तम एक्सप्रेस हादसा की डीआरएम ने दिए जांच के आदेश। धनबाद गया रेलखंड पर शनिवार को पुरुषोत्तम एक्सप्रेस हाई टेंशन तार की चपेट में आ गई। इससे दो लोगों की मौत हो गई, जबकि एक व्यक्ति घायल है। इस हादसे में एक मजदूर और एक यात्री की मौत हो गई है। मृतकों में मजदूर छवि शेख 26 वर्षीय मुर्शिदाबाद बंगाल का रहने वाला था, जबकि यात्री संजय मांझी के पास से गया बिहार का टिकट मिला है। ट्रेन हादसे में घायल यात्री का नाम वाल्मीकि चौधरी, पिता रामस्वरूप चौधरी, निवासी राजगीर नालंदा बिहार का है। हादसे के बाद सूचना मिलते ही मौके पर डीआरएम समेत अन्य रेलवे के अधिकारी पहुंचे और पूरे मामले की जानकारी ली। इस हादसे के कारण काफ़ी देर तक रेलवे का परिचालन ठप रहा। अब रेलवे का परिचालन शुरू कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि हादसा परसाबाद रेलवे स्टेशन के समीप हाई टेंशन तार के टूटकर गिरने से हुआ है। धनबाद में 700 आंगनबाड़ी केंद्रों में एक माह में बिजली देने की तैयारी। धनबाद जिले में संचालित 700 आंगनबाड़ी केंद्रों में बिजली कनेक्शन मुहैया कराया जाएगा। इस कार्य की गति धीमी होने पर उपायुक्त वरुण रंजन के कड़े रुख के बाद जेबीवीएनएल के अधिकारियों ने शुक्रवार को विशेष टीम गठित की है। टीम में सभी डिवीजन के कार्यपालक अभियंता व सहायक अभियंता को शामिल किया गया है। बता दें कि तीन माह पूर्व जिला प्रशासन ने नवनिर्मित 800 से ज़्यादा आंगनबाड़ी केंद्रों में बिजली कनेक्शन मुहैया कराने का निर्देश जेबीवीएनएल को दिया था। तीन माह से ज़्यादा का समय बीत चुके हैं। अब तक जेबीवीएनएल की ओर से सौ केंद्रों में ही बिजली कनेक्शन उपलब्ध कराया गया है। Ranchi में पटाखों का सत्तर करोड़ का हुआ व्यापार। धनतेरस के बाद शहरवासी ने पटाखों की जमकर खरीदारी की है। कोविड काल के दो वर्षों बाद बाजार में पटाखों की खूब बिक्री हुई। दो वर्षों बाद पटाखों का बाजार गुलजार हुआ है और कयास लगाए जा रहे हैं कि इस वर्ष पटाखों के बाजार में करीब सत्तर करोड़ का व्यापार हुआ है। बच्चों ने जहां ग्रीन पटाखों की खरीदारी की तो वहीं युवाओं ने स्काई शॉट की जमकर खरीदारी की है। बाजार में प्रदूषण रहित पटाखों का बड़ा रेंज उतारा गया, जिसे खरीदने की होड़ सी मची हुई है। दीपावली में इस मुहूर्त में करें लक्ष्मी गणेश जी की पूजा। कार्तिक माह की अमावस्या तिथि पर दीपावली का त्यौहार मनाया जाता है। इस बार कार्तिक महीने की अमावस्या तिथि 12 और 13 नवंबर दोनों ही दिन रहेगी। हालांकि दीपावली का त्यौहार 12 नवंबर को ही मनाया जाएगा। बता दें 12 नवंबर को दोपहर अमावस्या तिथि शुरू हो जाएगी। ऐसे में रविवार रात ही लक्ष्मी पूजन के साथ पर्व मनाया जाएगा।
पंडित के अनुसार 12 नवंबर रविवार को दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट से अमावस्या तिथि लगने वाली है, जो कि 13 नवंबर को दोपहर दो बजकर संतावन मिनट पर रहेगी। दीपावली पर्व के लिए महत्वपूर्ण प्रदोष एवं महानिशीथ काल 12 नवंबर को ही मिल रहे हैं। इस कारण से इस वर्ष दीपावली का पर्व उदय चतुर्दशी तिथि को 12 नवंबर को ही मनाया जाएगा। नवजात की मौत के बाद एक्शन में स्वास्थ्य विभाग। पश्चिमी सिंहभूम के नक्सल प्रभावित गुदड़ी प्रखंड में स्वास्थ्य उपकेंद्र के बंद रहने एवं एक गर्भवती महिला को समय पर इलाज नहीं मिल पाने से नवजात बच्चे की मौत की घटना को जिला प्रशासन व स्वास्थ्य विभाग ने गंभीरता से लिया है। मामले में उपायुक्त व सिविल सर्जन ने दो अलग अलग जांच कमेटियों का गठन कर पूरे मामले की रिपोर्ट मांगी है। उपायुक्त ने सोनुआ के बीडीओ व सोनुआ के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी की कमेटी का गठन कर जांच रिपोर्ट मांगी। वहीं जिले के सिविल सर्जन डॉक्टर साहिर पाल ने तत्काल ही एक जांच दल का गठन कर बिंदुवार जांच का निर्देश दिया। जांच दल में जिला बीबीडी पदाधिकारी व सदर चाईबासा के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी को शामिल किया गया है। Jharkhand स्टेट ओलंपियाड 18 दिसंबर से। Jharkhand स्टेट ओलंपियाड का आयोजन 18 से 20 दिसंबर तक होगा। इसमें सातवीं, आठवीं और नौवीं के छात्र छात्राएं शामिल होंगे। छात्र छात्राओं से पांच विषयों के प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें अंग्रेजी, सामान्य ज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान व विज्ञान विषय के प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके लिए Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी व जिला शिक्षा अधीक्षकों को निर्देश दे दिया है। प्रश्न पत्र व ओएमआर सीट भी मिलेगा। बता दें 18 दिसंबर को पहली पाली में गणित व दूसरी पाली में सामाजिक विज्ञान, वहीं 19 दिसंबर को पहली पाली में विज्ञान व दूसरी पाली में सामान्य ज्ञान और 20 दिसंबर को पहली पाली में अंग्रेजी विषय की परीक्षा होगी। सभी परीक्षाएं ओएमआर सीट पर ली जाएगी। जिलों को प्रश्न पत्र व ओएमआर सीट उपलब्ध कराया जाएगा। पहली पाली की परीक्षा साढ़े नौ बजे से दूसरी पाली की परीक्षा साढ़े बारह बजे से होगी। धन्यवाद।